अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग यानी हैवी मेंस्ट्रुअल पीरियड का फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट क्या होता है। मेरे अक्सर जूनियर डॉक्टर्स मुझसे ये क्वेश्चन करते हैं कि मैम हम सबसे पहले कौन सी मेडिसिन दें अगर कोई पेशेंट हमारे पास हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीड के साथ आता है। और अक्सर पेशेंट्स मुझसे ये सवाल करते हैं कि हमें इस दफ़ा periods बहुत हैवी हैं तो हमें कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब करें। ये एक बहुत डिटेल्ड टॉपिक है और आज हम इस पर सिर्फ जनरल डिस्कशन करेंगे और फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट के बारे में मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीड से क्या मुराद होता है? नॉर्मली periods जो हैं वो सेवन डेज के लिए होते हैं, यानी जब स्टार्ट होते हैं उससे लेकर सेवन्थ डे तक कंटिन्यू रह सकते हैं। लेकिन अगर वो सेवन्थ डे से एक्सीड कर जाएं, सात दिन से ऊपर रहें या फिर इतने ज़्यादा आए कि डेली लाइफ एक्टिविटी मुतासिर हो, तो हम कहते हैं कि ये HEAVY PERIODS हैं। और इसकी कई वजूहात हैं, यानी अंडेदानी में मसला हो सकता है, ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स हो सकते हैं जिसकी वजह से ना सिर्फ periods हैवी होते हैं बल्कि जिस्म के दूसरे हिस्सों से भी खून आ सकता है। इसके अलावा इन्फेक्शन की वजह से भी हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीड हो सकती है, यानी पेशेंट गंदा पानी पड़ने की शिकायत होती है। इसके अलावा बच्चेदानी के अंदर रसोलियों की वजह से भी हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीड हो सकती है। इसके अलावा बच्चेदानी के सरतान की वजह से या बच्चेदानी के मुंह में सरतान की वजह से भी हैवी मेंस्ट्रुअल periods हो सकते हैं। इसीलिए पेशेंट जब आपके पास आता है तो आप पहले उसकी डिटेल्ड हिस्ट्री लेते हैं कि गंदा पानी तो नहीं पड़ता या वज़न तो नहीं कम हो रहा या जिस्म के दूसरे हिस्सों से ब्लीडिंग तो नहीं हो रही या periods वक्त से पहले तो नहीं आ गए, तो आप जनरल क्वेश्चन करते हैं। इसके अलावा आप एब्डोमिनल यानी पेट का और अंदरूनी हिस्से का मुआयना करते हैं स्पेकुलम के ज़रिए। पेट के मुआयने से आपको पता चल जाएगा कि कोई रसोली तो नहीं है। और जब अंदरूनी मुआयना आप स्पेकुलम के ज़रिए करते हैं तो पॉलिप देख सकते हैं, सर्विक्स को विजुलाइज कर सकते हैं, गंदे पानी को देख सकते हैं। तो अगर आप डॉक्टर के पास गए या आप डॉक्टर हैं और आपने किसी पेशेंट को देखा, आपको हिस्ट्री में कोई ख़ास बात नहीं पता चल रही, आपने पेट का मुआयना किया, अंदरूनी हिस्से का मुआयना किया और कोई ख़ास चीज़ नज़र नहीं आ रही, सेकंड काम आप क्या कर सकते हैं, आप अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं। अल्ट्रासाउंड पे आपको अंडेदानी सही नज़र आ रही है, कोई रसोली नज़र नहीं आ रही, यानी सब कुछ ठीक है। इसके अलावा पेशेंट की उम्र 45 साल से कम है और आपने उसे ख़ास तौर पे पूछना है कि ब्रेस्ट कैंसर का ट्रीटमेंट तो नहीं ले रही, यानी टेमोक्सीफेन एक मेडिसिन है उसका इस्तेमाल तो नहीं कर रही। अगर ऐसा कुछ भी नहीं है, यानी हिस्ट्री भी बिल्कुल ठीक है, पेट के और अंदरूनी मुआयने में भी आप बिल्कुल ठीक हैं, इसके अलावा अल्ट्रासाउंड पर भी कोई मसला नहीं आया, 45 साल से उम्र भी ज़्यादा नहीं है, इसके अलावा टेमोक्सीफेन एक मेडिसिन है वो भी पेशेंट नहीं ले रही, तो हम उसको फर्स्ट लाइन मेडिकेशन दे सकते हैं।
इसके अलावा फर्स्ट लाइन मेडिसिन या आप उन पेशेंट्स को भी दे सकते हैं जिससे आपने जनरली पूछा कि जिसम की किसी और से ब्लीडिंग तो नहीं आती, गंदा पानी तो नहीं पड़ता, वजन तो नहीं कम हो रहा, एक पीरियड से दूसरे पीरियड के दरमियान में ब्लीडिंग तो नहीं होती, तो तब भी बगैर अल्ट्रासाउंड किए आप फर्स्ट लाइन मेडिसिन दे सकते हैं। सो फर्स्ट लाइन मेडिसिन एक नॉन हार्मोनल मेडिसिन है, यानी इसमें हमने हार्मोन्स का इस्तेमाल नहीं किया। इसके अलावा ये मेडिसिन उन पेशेंट्स के लिए अच्छी है जो कॉन्ट्रासेप्शन नहीं चाहते। तो सबसे पहले इसमें मेडिसिन आती है टैबलेट ट्रांसएमिक एसिड। और अगर हमने heavy menstrual bleeding को ट्रीट करना हो तो हम किस तरह से देते हैं, वन ग्राम टैबलेट हर छः घंटे के बाद और चार से पाँच दिन के लिए हम पेशेंट को देते हैं। सो अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है तो उसे आपने कहना है कि अगर वो periods के फोर्थ डे पे आता है और कहता है कि मुझे बेइंतहा ब्लीडिंग हो रही है, या वो पीरियड के टेंथ या ट्वेल्थ डे पे आती है और कहती है मुझे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग है, तो जब भी वो आपके पास आई आपने उसे कहना है कि वन ग्राम टैबलेट ले, हर छः घंटे के बाद उसने लेनी है और चार से पाँच दिन तक लेते रहनी है। अगर वो टैबलेट 500 मिलीग्राम में है तो 1000 मिलीग्राम लेगी एक टाइम, यानी 1000 मिलीग्राम वन ग्राम के बराबर होती है। तो अगर 500 मिलीग्राम की मेडिसिन है तो दो गोलियां एक टाइम लेगी हर छः घंटे के बाद। पहली चीज़, ये मेडिसिन पानी के साथ लेनी है, यानी हम इसको यूं लिख कर देंगे one plus one plus one plus one for four to five days. ये टैबलेट एंटी फाइब्रिनोलिटिक है। बाज़ लोग ये सोचते हैं कि इसको लेने से जिस्म में खून के लोथड़े बनेंगे, लेकिन इसका कोई सबूत नहीं है, तो इस मेडिसिन को लेना सेफ है। हाँ, लेकिन अगर आपके जिस्म में कोई हिस्ट्री हो कि खून के लोथड़े कभी बने हों तो आप ये मेडिसिन मत लें। अगर ये पेशेंट मेडिसिन नहीं लेना चाहती तो आप उसको पोनस्टॉन भी दे सकते हैं, यानी tablet mefenamic acid. Mefenamic acid उसका फार्मूला है 500 मिलीग्राम सुबह दोपहर शाम तीन दिन के लिए। जो ट्रांसएमिक एसिड है वो ज़्यादा अच्छी मेडिसिन है, वो ज़्यादा ब्लीडिंग को रोकती है, लेकिन मेफेनामिक एसिड भी ली जा सकती है। आप किसी ऐसे इलाके में बैठे हैं या घर में अमूमन पोनस्टॉन की दवाई जो है वो मौजूद होती है तो आप फ़ौरन से वो ले सकते हैं। सुबह शाम दोपहर तीन दिन के लिए लेनी है। पोनस्टॉन अगर नहीं है तो आप इसकी जगह आइबुप्रोफेन भी ले सकते हैं, इसके अलावा नेप्रोक्सेन भी ले सकते हैं, लेकिन वही बात है कि इनका असर कम हो जाएगा। तो सबसे best NSAID heavy menstrual bleeding के लिए मेफेनामिक एसिड है, लेकिन एनसेड का नुकसान ये होता है कि ये जीआईटी सिम्टम कॉज करती है, यानी अगर आपको मैदे की तजाबियत की शिकायत है या अल्सर है तो ये शिकायत बढ़ जाएगी इससे। सो बेहतरीन तरीका ये होता है कि अगर कोई भी पेशेंट आपके पास फॉर द फर्स्ट टाइम आए और कहती है कि डॉक्टर साहब इस बार मुझे एट्थ या टेंथ डे है लेकिन अभी तक ब्लीडिंग नहीं रुक रही, या मेरा पंद्रहवां दिन है और ब्लीडिंग नहीं रुक रही और कोई ख़ास वजह नज़र नहीं आ रही पूछने पर या एग्जामिनेशन करने पर, तो बजाय इसके कि हम अल्ट्रासाउंड करें और महंगे मज़ीद टेस्ट करें, हम उसको फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट दे सकते हैं ट्रायल बेसिस पे कि आप तुम वक्ती ये मेडिसिन इस्तेमाल करो तुम्हें आराम आ जाएगा। मोस्टली पेशेंट्स को आराम आ जाएगा क्योंकि बाज़ औक़ात periods कुछ टाइम के लिए वैसे भी ख़राब हो जाते हैं। तो हम उसे कहेंगे कि जिस वक्त वो आपके पास आई है टैबलेट ट्रांसैमिक एसिड वन ग्राम लेनी है, एक गोली अगर वो सुबह छः बजे लेती है, दूसरी बारह बजे, तीसरी शाम छः बजे और चौथी रात को बारह बजे। और ये मेडिसिन फोर टू फाइव डेज़ की लेनी है और साथ में बेहतर है कि आप उसको टैबलेट पोंस्टॉन भी दे दें 500 मिलीग्राम सुबह दोपहर शाम तीन दिन के लिए। अब ये तो वो आपने लिख कर दिया जब पेशेंट आपके पास आई फॉर द फर्स्ट टाइम, कब तक देनी है आपने? जैसे आपके पास आई ये टैबलेट वो फोर टू फाइव डे लेगी और पोंस्टॉन वो तीन दिन के लिए लेगी। अब उसे आपने ये कहना है कि अगर ब्लीडिंग रुक गई तो ठीक है और रुक जाएगी, ये चौबीस अड़तालीस घंटे लगते हैं इनको एक्ट करने में। तो अगर ब्लीडिंग रुक जाती है और जब नेक्स्ट टाइम periods होंगे तो सेम यही ट्रीटमेंट लेनी है, यानी जब नेक्स्ट टाइम periods होंगे तो उसके फर्स्ट डे पर यही फार्मूला आपने इस्तेमाल करना है, यानी टैबलेट ट्रांसैमिक एसिड और टैबलेट मेफेनामिक एसिड यानी पोंस्टॉन दोबारा से इसी तरह से इस्तेमाल करनी है। Tablet tranexamic acid four to five days के लिए, जबकि पोंस्टॉन पहले periods के तीन दिन के लिए इस्तेमाल करनी है। इसी तरह जब थर्ड टाइम periods आएंगे तो अगेन आपने टैबलेट ट्रांसैमिक एसिड चार से पाँच दिन के लिए इस्तेमाल करनी है, जबकि टैबलेट मेफेनामिक एसिड तीन दिन के लिए इस्तेमाल करनी है, पहले तीन दिन के लिए। ये जिस दिन ब्लीडिंग स्टार्ट होगी उसी दिन आपने लेना शुरू कर देना है और मोस्टली ये मसला हल हो जाता है। लेकिन अगर तीन महीने के बाद भी heavy menstrual bleed रहे, यानी periods ज़रूरत से ज़्यादा आए, तो ये वो पॉइंट होता है जहाँ पर हमने मज़ीद इन्वेस्टिगेशन करनी होती है वजह को जानने के लिए, ताकि उस वजह के मुताबिक हम इलाज करें। फिर हम अल्ट्रासाउंड, एमआरआई या मज़ीद मेडिसिन जो है उसमें ऐड कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव होगी। इससे रिलेटेड आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thanks for watching the video.